हालो फ्रेंद्स वेलिकम टू क्राफ ब्लास आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक अमेजिंग सा मिरर डेकोरेशन का आइडिया जो बनाने में बहुत इजी है और बहुत जल्दी बनके रेडी हो जाता है मेरे पास ये मिरर काफी टाइम से था इसका डायमेटर 15 इंचिस का है और इसे आज मैं डेकोरेट करने वाली हूँ इस पर हम बहुत सारा काम कर सकते थे पहले मैंने सोचा था कि इस पर लिपनाट करते हैं बट अब मैं इसके पुट्टी से कुछ इस पर कुछ नया ट्राइ करने वाली हूँ हमने पुट्टे लिया है और पानी लिया है और हमें इसका पेस्ट रेडी करना है पेस्ट हमारा थिक रहेगा और आप इसको देख सकते हैं मिक्स करने हैं आपको स्पून की हल्प से काफी अच्छे से मिक्स कीजी यह जो पेस्ट है यह हमारा थोड़ा सा पतला है और हमें इस तो चलिए इसको साइट पे रख देते हैं और इछे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मिक्स करने के बाद आप इसकी कंसिस्टनसी को ऐसा रखेगा ताकि ये बिलकुल एक थिक पेस्ट बने इसे हमें स्प्रेड करना है अपने मिरर के किनारों पर आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और फेस्बुक पेज पर भी देखिए जो किनारे हैं वो मैं थोड़े थोड़े ही कवर कर रही हूँ क्योंकि हमें लुकिंग मिरर का जादा पोर्शन चाहिए और हम सिर्फ किनारे यहां पर डेकुरेट करेंगे एक ठिक लेर आप इसकी बिचाते रहें स्पून की हल्प से पर आप पूरे मिरर पर एक तम से पूरी लेर ना बिचाएं क्योंकि यह बहुत जल्दी ड्राइ हो जाता है और इस पर जो भी हम लोग पेबल्स यूज़ करेंगे वो स्टिक नहीं होंगे इसलिए आप थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन कीजिए और उसके उपर अपनी डेकॉरेशन को स्टार्ट कीजिए इतना थिकनेस बहुत है और यह हमारे पास पैबल्स है यह पैबल्स आपको एजली मार्किट से मिल जाते हैं आपके पास यह पैबल्स नहीं है तो आप ड्राइ लीव्स का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप मिरर्स जो डिफरेंट शेप्स में आपको मिल जाते हैं उनका यूज़ भी कर सकते हैं देखें इस तरह से मेरे पास काफी सारे मल्टी कलर में स्टोंस थे जिनको मैंने अलग-अलग करके रेड येलो ग्रीन ओरेंज ब्लू अलग-अलग किये हैं आप चाहें तो मल्टीपल कलर भी इकठे लगा सकते हैं बट मैं यहाँ पर अलग-अलग कलर को लगाऊंगी जैसे हमारा रेंबू होता है सेम बही मैं यहाँ पर एफेक्स देने वाली हूँ यहाँ पर हमारा पॉपल कलर आ गया है आपकी creativity के ओपर depend करता है कि आप pebbles की जगापर यहाँ पर क्या यूज करेंगे बट मैं यहाँ पर pebbles यूज करना चाहती क्योंकि मैं अपने outdoor जो हमारा वरेंडा है उसके लिए इस mirror को prepare कर रही हूँ ये बातरूम के लिए या फिर आपके ड्रेसिंग के लिए भी बहुत अच्छा एक आई गया है चलिए एक लेयर मैंने बना ली है और अब दूसरी वाली लेयर में स्प्रेड कर रही हो यहाँ पर इसी तरह से आप थोड़ी थोड़ी लेयर को स्प्रेड कीजिए और थोड़ा सा हो सके तो किनारी से बचा के कीजिए क्योंकि जब आप पैबल्स इस पर अपने रखेंगे तो वो आटोमेटिकली बाहर की तरफ शिफ्ट हो जाएं क्योंकि उसको प्रेस करेंगे तो तो चलिए एक और लेयर हमारी लग गई है और इस पर भी हम अपने पैबल्स को लगा के जल्दी से इसको रेडी करके मैं आपको दिखा दूँगी कि यह कैसा लगेगा मैं यहाँ पर अब एक औरेंज कलर के पैबल्स का यूज कर रही हूँ और यह मेरा बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो गया था मैं आपको बताऊंगी कि हम इसे वाल पे कैसे स्टिक कर सकते हैं बहुत ही ईजली और बहुत जल्दी बिना ड्रिल किये इसी तरह के craft ideas और home decoration ideas के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं and don't forget to press the bell button for notification ताकि आपको मेरे चैनल की मेरी वीडियो की notification सबसे पहले मिलें आप हमें facebook page पर follow कर सकते हैं और instagram पर भी तो इसको आप देख सकते हैं आप चाहिए तो इसको single color में भी बना सकते हैं जैसे मैंने आप 5-6 colors का use किया है ऐसे ही अगर आपके पास एक ही color के stones हैं या शंक जो आपको shells मिल जाते हैं मार्किट से आप वो भी लगा सकते हैं आर्टिफिशल फ्लास लगा सकते हैं बहुत सारे options हैं जिनको आप use करके mirrors बना सकते हैं नेक्स वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम लोग घर में रखे हुए pots को कैसे decorate कर सकते हैं तो चले ये हमने अपना last stone भी लगा दिया है औ हो गया है इसको थोड़ी देर हमें dry करने के लिए छोड़ना होगा क्योंकि पूर्टी थोड़ा सा time लेगी पूरा अच्छे से इसको जो stones है उन्हें पकड़ने में और इसको dry हुए बिना wall पे बिल्कुल मत लगाईएगा क्योंकि ये नीचे की तरफ आपका किसक जाएगा तो चलिए ये हमारा mirror बिल्कुल अब dry होके ready हो गया है ताकि हम इसे wall पे लगा सके at least आपको इसको 2-3 hours देने होंगे और अब मैं आपको introduce कराती हूँ इस tape से जो मैंने amazon से purchase की थी ये double sided tape होती है और आप देख सकते हैं मैंने back side पे लगाया है इसको और ये हमारा easily tile पे या wall पे लग जाता है mostly tiles के लिए है तो ये tiles पे easily आपका stick हो जाएगा ये देखे हमने तीन टेप पिछे यूज की है और ये बिल्कुल अच्छे से stick हो गया है और I hope आपको ये mirror का idea अच्छा लगा होगा मुझे comments में ज़रूर बताईएगा और भी अगर आप नहीने type की videos देखन जाते हैं तो आप हमें suggestions भी comment box में लिख की बता सकते हैं इस वीडियो को अपने friends और family के साथ शेयर करना बिल्कुल मत बूलेगा and don't forget to like the video जिन्होंने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है वह भी जल्दी से subscribe कर लिजे इसी तरह की home decoration and craft videos के लिए हम week में एक या दो बार बच्चों क worksheets की videos भी डालते हैं तो आप उसके लिए भी हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं